हे नमस्कार दोस्तों, दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं vikas multicorp। बहुत सारे सवाल आ, आ जाते हैं vikas multicorp. एक्चुअल में सही बताऊं तो जितने छोटे शेयर्स हैं ना, वो हमारे जो भी रिटेलर्स भाई जो कि न्यू बाजार में आए हैं वो ज़्यादा इन सब शेयर्स पे दांव लगाने की कोशिश करते हैं। क्यों दांव लगाने की कोशिश करते हैं? क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा और उनकी बातें भी सही हैं कि इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं लगता है और अगर चल पड़ा तो भैया लॉटरी भी निकल जाती है। सही हूँ मैं तो यस, और नहीं गलत लग रहा हूँ आपको तो नो लिखिए, क्योंकि आप अगर रिस्पॉन्स करते हो तो मुझे लगता है कि आप बड़े प्यार से मुझे सुन रहे हो और मेरा जो वीडियो बनाने का मकसद होता है वो कहीं ना कहीं पूरा होता है। तो किस वजह से आपने vikas multicorp को बाय किया है जरूर नीचे लिखिए। हम देखते हैं कि जो आम पब्लिक है वो सबके सबके सोच एक है या अलग अलग है। रीजन मतलब ये मत बताने लगिएगा मेरा मन किया इसलिए, एक्चुअल में आपको क्या लगा ये कंपनी क्यों टारगेट बढ़ा है, क्योंकि हर एक के पीछे किसी ना किसी चीज का रीजन होता है। अब आप ये भी लिख सकते हैं कि मैंने तो उसके मुंह से सुना या किसी के मुंह से सुना और मैंने खरीद लिया, मैंने तो रिसर्च किया ही नहीं। हायर प्राइजेस पे बहुत सारे लोगों ने खरीदे हैं, तो एक रीज़न बताइए। मुझे लग रहा है कि ज़्यादातर लोग ट्रैप हुए हैं तो एक रीज़न से वो इनका जो बिजनेस प्लान था, जो बिजनेस प्लान इन्होंने शो किया था vikas multicorp ने, उसको देखकर ज़्यादातर लोग यहाँ पर ट्रैप हुए हैं। तो आप किस रीज़न की वजह से ट्रैप हुए ये जरूर लिखिएगा, अदर लोगों को हेल्प मिलेगा। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। vikas multicorp तीन रुपये पाँच पैसे का भाव, लोअर लेवल से एक रिकवरी हमें देखने को मिली है। यहाँ पे बीएसई की साइट पे लगाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भैया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। अभी थोड़ी देर में एक penny share का धमाकेदार वीडियो आने वाला है और वो penny share मिस मत करना, बहुत सस्ता penny share है, अगर ले लिए तो किस्मत बदल जाएगी। पाँच परसेंट की तेजी हमें यहाँ पर vikas multicorp में देखने को नजर आ गई है। डिलीवरी की परसेंटेज देख लेते हैं भैया, और क्लोज विंडो भी क्लोज कर दिया है ट्रेडिंग का, देख लीजिए आज ही कल ही आया है इकतीस तारीख को ट्रेडिंग विंडो क्लोज हुआ। बताऊंगा आपको क्यों क्लोज हुआ है, वीडियो को आगे तक देखिए तभी समझ में पाओगे। इक्यावन परसेंट की डिलीवरीज लगी, यानी जितना माल ट्रेड हुआ आज उसमें से आधी डिलीवरी लगी। सात लाख सत्तर हजार शेयर्स ट्रेड हुए हैं, उसमें से तीन लाख तिरानवे हजार शेयर्स की डिलीवरी लग गई है। लोगों ने खरीद कर रख लिया है अपनी झोली में, बाय कर लिया है। समझ रहे हो ना बात को? तो यहाँ पर मतलब क्या समझ में आ रहा है कि लोगों का मंसूबा, क्या आपको लगता है रिटेलर्स यहाँ पे बाय करेंगे? नहीं, रिटेलर्स तो जिनको फंसना था वो फंस चुके हैं। बहुत कम ऐसे रिटेलर्स होंगे जो यहाँ पर बाइंग कर रहे होंगे। यहाँ पे अब बड़ा बंदा यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आएगा। बड़ा बंदा, बड़ा बंदा मतलब जो कि ऑपरेटर है या फिर इंसाइडर्स हैं या फिर जो इन्वेस्टर्स हैं बड़े, वो बाइंग करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि उनके पास रिपोर्ट होती है। देखिए अगर रिजल्ट आ गया और तब बाइंग करेंगे, Q3 के रिजल्ट्स अगर Q4 के, सॉरी Q4 के रिजल्ट्स आ गए तब बाइंग करेंगे तो वो मतलब नहीं बन जाएगा। मतलब तो तब बनेगा जब हम रिजल्ट से पहले बाइंग करेंगे। क्यों क्लोजर विंडो को, ट्रेडिंग विंडो को क्यों क्लोज किया है, किसके लिए क्लोज करते हैं ट्रेडिंग विंडो? अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं, ट्रेडिंग विंडो क्लोज करते हैं इंसाइडर्स के लिए। इंसाइडर्स मतलब जो कंपनी की मैनेजमेंट है, जो कंपनी के अंदर काम करता है, वो इस कंपनी में ट्रे, ट्रेड नहीं ले सकता है, अभी इसमें बाइंग सेलिंग नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि हो सकता है उसको पता हो ये जो ट्रेडिंग विंडो क्लोज किया है क्यों किया है, दिखा रहा हूँ। हो सकता है वो न्यूज़ उसको पता हो और वो मैनिपुलेट कर दे। चलिए आपके सामने पीडीएफ खुल गया है और यहाँ पर आपको दिखेगा, क्या दिखेगा, यहाँ पर फोर्थ क्वार्टर का रिजल्ट आपको आता हुआ नजर आएगा, फोर्थ क्वार्टर का रिजल्ट। तो ये एक अच्छी चीज़ है, यहाँ पर जब रिजल्ट आएगा तो हमें भैया कुछ होप है कि अच्छा होता हुआ नजर आ जाए। छोटा सा स्टॉप लॉस लगेगा, छोटा सा, और चल पड़ा तो बल्ले बल्ले। हमने बहुत पहले से एक सिंगल स्टॉप लॉस सजेस्ट किया है। मार्केट यहाँ कहीं था और यहाँ कहीं भी आया और फिर नीचे लगातार भी आया। हमने क्या स्टॉप लॉस दिया था? हमने स्टॉप लॉस जो दिया था वो स्टॉप लॉस है ये वाला कैंडल का लो। ये कैंडल का लो क्या है? ये कैंडल का लो आपके सामने है दो रुपये सत्तासी पैसे। अपन ने यही कहा था कि दो रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस लगा लो। दो रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस, अगर दो रुपये अस्सी पैसे को ये नहीं ब्रेक करता है जब तक, तब तक ये सेफ है। अब इसमें एक तेजी देखने को मिल गई है, ट्रेडिंग विंडो क्लोज हुआ है, तो अब अगर यहाँ से कुछ अच्छा खासा होता है और ये इस वाले रेंज को तोड़ता है तो कहीं ना कहीं आप मुनाफे में आते हुए नजर आ जाओगे। लेकिन उससे पहले अब एक छोटा सा स्टॉप लॉस है यहाँ पर, बीस पैसे का, तीस पैसे का स्टॉप लॉस है, बीस पैसे का। तो बीस पैसे का रिस्क लेने में क्या जाता है, आपके मन में जरूर आया होगा। तो उससे पहले आप इसके फंडामेंटल्स को ध्यान से देख लो, क्योंकि अगर फंडामेंटल्स नहीं पता है तो किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट मत करना। तो ये बहुत ज़रूरी पार्ट है इस वीडियो का, फंडामेंटल जरूर देख लो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होगा कि vikas multicorp करता क्या है, ठीक है ना। vikas multicorp ltd जो है वो पॉलीमर, पॉलीमर रिलेटेड ट्रेडिंग करता है। वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, बहुत कुछ इनका काम है। और एफएमसीजी मेडिकल में बहुत बड़े-बड़े सपने दिखाए थे इन्होंने। अभी इनका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा, उसमें प्लान ऑफ रेजुलेशन, बहुत बड़े-बड़े सपने वहाँ भी देखने को मिलेंगे। तो देखते हैं क्या बड़े-बड़े सपने वो दिखाएंगे। लेकिन इतना कुछ होते हुए भी आर ओ सी आठ का नज़र आ रहा है, जो कि मुझे सही लग रहा है। और एक सौ छियानवे करोड़ का, वन नाइन्टी सिक्स करोड़ की कंपनी है, करंट प्राइस 2.95 है। और यहाँ पर देखें तो 81 पैसे का इसका बुक वैल्यू है, यानी अपने बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है। कंपनी कोई डिविडेंड नहीं देती है, फेस वैल्यू कंपनी का एक रुपए का है।
चलिए लंबे समय का चार्ट दिखाते हैं, आप सबको पता ही होगा लंबे समय का चार्ट किस तरह से होगा। ये अप ये डाउन, मतलब एक चीज समझ में आ रही है कि डाउन से चला था और अप गया और फिर डाउन पे ही आ गया है, यानी फिर अप जाएगा ऐसा प्रतीत हो रहा है। स्टॉक अपने बुक वैल्यू से ऊपर चल रहा है, प्रो कुछ भी नहीं है, कॉन्स बहुत सारे हैं। कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है लेकिन डिविडेंड नहीं दिया। चलो प्रॉफिट कमाया है यहाँ पे वे कह रहे हैं, ये अच्छी बात है। रिपोर्टिंग रिपीटेड प्रॉफिट, चलो अच्छा है, दोबारा दोबारा से प्रॉफिट कमाया लेकिन डिविडेंड नहीं दिया। डिविडेंड मत दे भाई, तो प्रॉफिट कमा और हमारे जो पैसे लगे हैं वही निकाल दे, वो बहुत बड़ी बात है। क्यों भाई, सही कह रहे हैं ना? सही कह रहे हैं तो नीचे कमेंट आ जाना चाहिए एंड लाइक बटन को दबा दो प्लीज़, रिक्वेस्ट है आपके लिए। हम इतने मेहनत से वीडियोस बनाते हैं कि आप अपडेट रहो भैया, आप अपडेट रहो, लेकिन आप बदले में हमें क्या सिला देते हो? अच्छा सिला दे दो हमें हमारे ये प्यार का, और लाइक बटन को प्रेस कर दो, ठीक है ना। लाइक बटन को मुझे पता है आपने ज़रूर से ज़रूर लाइक बटन दबा दिया या डिसलाइक दबा दिया, क्या पता, मुझे नहीं पता, जो भी किया आपने अच्छा ही किया होगा, आप समझदार हो, आप गलत नहीं करोगे। तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स के नाम पे आपको मैं दिखा दूँ क्या है। रिजल्ट्स के नाम पे आप देखो, अगर दिसंबर 19 का देखोगे तो 47 करोड़ का सेल्स था और दिसंबर 2020 का 9 करोड़ का सेल्स नज़र आ रहा है। प्रॉफिट अगर देखें तो 7 लाख का प्रॉफिट बनाया है कर ये दिसंबर 2020 में, और दिसंबर 19 में देखेंगे तो 1 करोड़ 13 लाख का प्रॉफिट था। और यहाँ पर क्वार्टर बाई क्वार्टर अगर कंपेयर करेंगे तो 31 लाख का प्रॉफिट है और अभी 7 लाख का प्रॉफिट आपको नजर आया। देखते हैं आने वाला जो क्वार्टर है उसमें क्या तीर मारते हैं। ये रिजर्व माइनस में है, कंपनी पे कर्जा 40 करोड़ का हमें नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर आप देखो प्रमोटर्स ने अपने होल्डिंग को डिक्रीज किया है और साथ ही साथ एफ आईज ने माल दबा के खरीदे 13% माल और 53% माल पब्लिक के पास है। आगे देखते हैं आगे आगे क्या क्या होता है, ठीक है ना। होप करता हूँ आप इससे काफ़ी कुछ समझ पाए हो। फिर से लेवल्स डिस्कस कर लेता हूँ, बहुत अर्जेंट लेवल है, दो रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस लगा लो, यहाँ से माल बाइंग कर लो और <coughs> रिजल्ट आने के बाद चल गया तो बड़ा मुनाफा मिलेगा, और अगर नहीं चल पाया तो आपका नुकसान सिर्फ 20 पैसे का है, ये बात का ध्यान रख लेना। बट स्टॉप लॉस को फॉलो करना, ऐसा मत कहना कल को अब दो रुपए पे आ जाएगा तो आपको दीपक जी आपने तो बोला था खरीदने को, हमने खरीदने को बोल दिया और हमने स्टॉप लॉस भी बता दिया। फिर भी मैं बता दूं आप सबके माइंड में कि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, इसलिए मैं कोई एडवाइस नहीं करता हूं। ये सिर्फ और सिर्फ हमारे वीडियोस एजुकेशनल पर्पस के लिए है। अगर कोई भी आप डिसीजन लेते हो हमारे वीडियोस को देख के तो उसके जिम्मेदार आप स्वयं होते हो, इसलिए आपको रिस्क रिवार्ड रेशो हमने बता दिया कि 20 पैसे का रिस्क है और अगर चल गया तो भगवान भरोसे, अगर 4 रुपए का लेवल तोड़ दिया भैया तो जो तेजी दिखाएगा वो हम और आप समझ भी नहीं पाएंगे। आपका क्या मानना है नीचे कमेंट में जरूर अपना सजेशन दीजिएगा। Thank you so much guys, thanks for watching this video.